नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं हूं आपके साथ अभय विशाल। बिहार में धान खरीद के लिए निर्धारित तिथि को 21 फरवरी तक के लिए बढ़ा दी गई है, लेकिन इसके बावजूद भी किसान अपनी धान नहीं बेच पा रहे हैं। दरअसल सहकारिता विभाग की वेबसाइट से किसानों की धान खरीद के लिए निबंधन बंद कर दिया गया है। इसके लिए निबंधन 27 जनवरी से ही बंद है। इससे बिहार के प्रत्येक पंचायत के लगभग 20 प्रतिशत किसान चाह कर भी अपना धान नहीं बेच पा रहे हैं। इस संदर्भ में किसानों का कहना है कि पैक्स सिर्फ कृषि विभाग की वेबसाइट पर निबंधन के इच्छुक किसान से ही धान ले रहा है। ऐसी स्थिति में जिन किसानों ने पोर्टल पर खुद निबंधन कराया है उनका धान पैक्स नहीं ले रहा है। वहीं पैक्स समितियों का कहना है कि विभाग की तरफ से ही कहा गया है कि सिर्फ किसान सलाहकारों द्वारा सर्वे कराकर निबंधन के इच्छुक किसानों का ही धान खरीदना है। ऐसी स्थिति में धान कैसे लेंगे? बताया जाता है कि पिछली बार धान खरीद के लिए 31 जनवरी तक की आखिरी तारीख होने के कारण अधिकतर किसानों ने धान खरीद के लिए पैक्सों के पास पहुंचा दिया है, लेकिन कैश और क्रेडिट के अभाव के कारण किसानों के भुगतान नहीं हो पा रहा है। सरकार की तरफ से कहा गया है कि सभी निबंधित किसानों से धान की खरीद की जानी है, जबकि पैक्स ने उन्हीं किसानों को धान खरीदने के लिए बुलाया है जिनका आवेदन पोर्टल पर सत्यापित हो चुका है। बिहार के एक किसान के पास लगभग 30 क्विंटल धान है, लेकिन वो अपनी धान नहीं बेच पा रहे हैं। किसान का कहना है कि उनके पास 30 क्विंटल धान है जिसे वो बेचना चाहते हैं। कृषि विभाग की वेबसाइट पर उनका निबंधन हो चुका है, लेकिन सहकारिता विभाग की वेबसाइट पर उनका निबंधन नहीं हो पाया है। सहकारिता विभाग की वेबसाइट पर उनका निबंधन नहीं होने की वजह से उनका डाटा पैक्स के पास नहीं है। पैक्स बिना निबंधन के धान लेने से इनकार कर रहा है। ऐसी स्थिति में आलम यह है कि घर में रखे रखे धान को चूहे खा रहे हैं और बर्बाद हो रहे हैं। ना तो पैक्स धान ले रहे हैं और ना ही बनिया धान ले रहा है। अब ऐसे में सवाल यह है कि वो अपना धान कहाँ बेचेंगे। वहीं एक अन्य किसान को 50 क्विंटल से अधिक धान बेचना है, लेकिन वो निबंधन नहीं हो पाने की वजह से धान नहीं बेच पा रहे हैं। पटना जिला की बात करें तो निर्धारित लक्ष्य से लगभग आधा ही धान की खरीद हो पाई है। सहकारिता विभाग की ओर से जो लक्ष्य निर्धारित की गई थी उसके अनुसार लगभग दो लाख सत्तर हजार मीट्रिक टन धान की खरीद होनी थी। मिली जानकारी के मुताबिक 2 फरवरी 2021 तक एक लाख सतहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस मीट्रिक टन की धान की खरीद हो पाई है। 21 फरवरी तक धान की खरीद की आखिरी तारीख है और अभी किसान सलाहकार द्वारा निबंधन के इच्छुक किसानों का ही धान खरीदा जा रहा है। बताते चले कि राज्य में हर वर्ष किसानों के धान की खरीद की जाती है। बिहार में धान की अच्छी पैदावार होती है। इस बार भी यहाँ धान की अच्छी पैदावार हुई थी। दरअसल यहाँ धान की खेती योग्य जमीन होने के साथ साथ मौसम भी अनुकूल है। यही कारण है कि बिहार में धान की अच्छी फसल होती है। धान बेचकर किसानों को अच्छी आय भी प्राप्त होती है, लेकिन इन सबके बीच कुछ किसान अभी भी अपना धान नहीं बेच पा रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि सहकारिता विभाग ने किसानों की धान खरीदने के लिए निबंधन बंद कर दिया है। ऐसे में बिहार के प्रत्येक पंचायत के लगभग 20 प्रतिशत किसान चाह कर भी अपना धान नहीं बेच पा रहे हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।